तो भाई आज हमारे पास है दो नए स्मार्ट फोन जो की हाल ही में लाँच हूँ है इंडिया के अंदर एक है सेमसंग का F04 और ये है मोटो का मोटो E13 और भाई आज की इस वीडियो में हम find out करेंगे कि अगर आपका budget like 10,000 से कम है तो आपको कौन सा phone purchase करना चाहिए अगर हम बात करें थोड़े से बड़े budget की तो काफी सरे option है market में लेकिन अगर आपका budget कम रहता है तो option की कम ही हो जाती है भाई अगर आप ये वीडियो पूरा देख लेंगे तो आपका confusion क्लियर हो जाएगा कि आपके लिए best phone कौन सा है जो की lag बैग ना करें तो चलिए शुरू करते है भाई और अगर चैनल पे नए हो तो यार subscribe मार देना और वीडियो अच्छा लगे तो hit that like button और सबसे पहले हम बात करेंगे दोनों smartphone के pricing की क्योंकि भाई pricing बहुत है जरूरी है तो basically ये वाला phone 8,000 रुपे का है और ये वाला phone 9,000 रुपे का है तो भाई दोनों phone कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलते हैं आप देख सकते हैं काफी प्यारे हैं दोनों ही smartphone बट unboxing experience के लिएकर हम बात करें तो same ही था दोनों में आपको charger और data cable मिल जाती है बस ये वाले phone में आपको back cover देखने को नहीं मिलता जबकि इस वाले phone में हलका सा transparent वाला आपको दिया गया है तो ये काफी साही चीज लगी आपको ये अगर ख़रीदना है तो cover ढूनने जाना पड़ेगा अब ही guys बात करते हैं सबसे पहले दोनों smartphone की design की भाई क्योंकि भाई design भी कही न कहीं matter करता है अगर आप कोई phone purchase करते हैं तो भाई design wise काफी similarities हैं लेकिन कुछ-कुछ चीज़ें आपको अलग देखने को मिलती है like ये वाला जो phone है इसमें आपको जो framing मिलती है वो flat framing मिलती है तो अगर आपको कुछ इस type के phone पसंद है like iPhone जैसे तो शायद ये वाला phone आपके लिए थोड़ा सा काम में आ सकता है Samsung F04 में जो material यूज हुआ है ये है plastic और हलका सा shiny back के साथ में आता है और भाई जो moto का E13 है ये 180 ग्राम का है और जो Samsung का F04 है ये 188 ग्राम का है पाकी भाई बात करते हैं दोनों phone के display की न तो यहाँ पे दोनों भी phone में आपको 6.5 इंचेस की display देखने को मिलती है और दोनों phone भाई support करते हैं SD plus display को साथ ही साथ दोनों phone में आपको water drop notch वाली design देखने को मिलती है जो कि आम है भाई क्योंकि इस budget में आपको punch hole camera कोई नहीं देने वाला और भाई अगर हम बात करें दोनों phone के display की quality की न तो ये भी काफी बढ़िया लगी अगर आप देखेंगे price को तो better आपको लगेगी इससे best आपको display चायद ही किसी और phone में मिले इस price के अंदर आप गाईस बात करेंगे दोनों smartphone के processor की and power की भाई जब इसकी हम बात करते हैं न तो यहाँ पे game थोड़ा change होता हुआ दिखिए आपको क्योंकि Moto E13 में आपको देखने को मलता है Unisoc T606 जो की काफी ज़्यादा powerful है अगर आप compare करेंगी MediaTek E35 से और आपको specs में उतना ज़्यादा competition देखने को नहीं मिलेगा लेकिन real life test जब हमने किया तो gaming के अंदर यह वाला phone काफी बढ़िया से perform किया है और apps उगरा closing के time पे opening के time पे भी यह वाला smartphone काफी बढ़िया perform किया है जो की है Moto E13 तो उसके हिसाब से यहाँ पर performance ज्यादा better आपको देखने को मलती है बागी यहाँ पर आपको देखने को मलता है MediaTek का Helio P35 और भाई चलिए आपको यह चीज दिखाते हैं और यहाँ पर देख सकते हैं आप दोनों स्मार्टफोन में हमने PUBG New State open इंस्टाल किया हुआ है 04 और यह है Motorola E13 तो दोनों स्मार्टफोन में हम लोग साथ में open करेंगे तो यहाँ पर start करते हैं और भाई यहाँ पर देखना और यहाँ पर देख सकते हैं कि guest login आ चुका है और भाई Samsung काफी आदा time यहाँ पर लगा रहा है और finally यहाँ पर भी open हो चुका है हलका सा यहाँ पर difference जरूर है आप देख सकते हैं और guys जिकर हम बात करें इन गेम settings की तो यहाँ पर आप graphics देख सकते हैं clearly और graphics quality के अगर हम बात करें तो यहाँ पर light और HDR है high, ultra और extreme ऐसा कुछ भी option देखने को नहीं मिलता है तो अगर आप gaming के हिसाप से देखेंगे तो आपको Moto E13 में performance जाता better देखने को मिलेगी Moto E13 आता है Android 13 के साथ में और साथ में Android Go का experience आपको देखने को मिलेगा और इस phone में आपको देखने को मिलता है Android 12 तो latest में आपको Android यही deliver करता है और अगर हम बात के लिए दोनों smartphone के एप opening और closing की तो almost same ही है हलका सा ये वाला phone better perform करता है किसी किसी case में और किसी किसी case में Samsung भी थोड़ा सा आगे निकल जाता है बाकि भाई बात के लिए दोनों smartphone के RAM और ROM variant की तो ये वाला phone सिर्फ एक RAM और ROM variant के साथ में आता है विच इस 4GB प्लस 64GB जबकि ये वाला phone मेरे पास जो है ये है 464 बट इसका एक और variant है अगर आपको थोड़े से कम पैसे डालने है तो आप 2GB प्लस 32GB भी ले सकते हैं बाकि भाई बात करें दोनों smartphone के camera's की तो ये वाले phone में आपको single camera देखने को मलता है which is 13MP जबकि ये वाले phone में आपको dual camera देखने को मलता है पहला आपको जो camera है वो 13MP का है और दूसरा है 2MP का और हाला कि 2MP के sensor उतने काम के होते नहीं है बट यहाँ पे दिया गया है और अगर हम बात करें इस दोनों smartphone के camera quality की तो camera quality यहाँ पे आप side by side देख सकते हैं और overall camera quality मुझे moto के E13 की better लगी है बाकि भाई बात करें दोनों smartphone के front camera की तो front camera के हिसाब से दोनों smartphone काफी बढ़िया perform करते हैं दोनों smartphone में आपको 5 megapixel का front camera देखने को मिल जाता है और कुछ photos इसकी भी यहाँ पे आप देख सकते हैं बाकि भाई दोनों phone में आपको 5000 image की battery देखने को मिल जाती है और अगर हम बात करें इस phone के charging speed की तो यह है 10 watt का लेकिन भाई Samsung के F04 में आपको 10 watt की भी charging देखने को नहीं मिलती है यहाँ पे जो charger दिया गया है वो है 5 volt 1.55 ampere तो अगर आप ऐसे थोड़ा सा calculate करेंगे ना तो 7.75 watt हो जाता है तो Samsung वाले से थोड़ी सी और देख से तो मजा आ जाता है लेकिन नहीं मिलती भाई अब guys यहाँ पे बात करें दोनों smartphone के pricing की तो pricing तो हमने starting में ही बताई थी लेकिन यह वाला phone का एक advantage है यहाँ पे 2GB RAM के साथ में आपको 32GB भी देखने को मिलता है तो अगर आपका budget थोड़ा कम है तो यह वाला phone आप सिर्फ 7,000 रुपय में purchase कर सकते हैं तो यह काफी बढ़ी आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा अगर भाई अच्छा लगा है तो यह लाइक करके जाना और subscribe कर लो ऐसे ही must content के लिए चलते हैं आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए have a great day